दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको मस्सा हटाने का बहुत ही सरल घरेलू उपाय बता रही हूँ। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको ना कोई दवा खाने की ज़रूरत है, ना ही कोई दवा लगाने की ज़रूरत है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और बस दो से तीन दिन में आपका जो मस्सा होगा झड़कर निकल जाएगा, यानी सूख कर झड़ जाएगा। दोस्तों, ये उपाय करने में थोड़ा सा अटपटा है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सरल है। दोस्तों तो चलिए हम लोग जान लेते हैं ऐसा कौन सा उपाय है जो आपके मस्से को दो से तीन दिन में ख़त्म कर देगा, वो भी बिना दर्द। लेकिन दोस्तों, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन, उसे भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों, हम लोग ये वीडियो देखते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि मस्सा होता क्या है। दोस्तों, मस्सा जो आपके शरीर के किसी भी भाग में कहीं पे भी उत्पन्न हो जाता है, खासकर चेहरे पर, तो बहुत ही गंदा लगता है देखने में और इसे हटाने के हम लोग बहुत सारे उपाय करते हैं। लेकिन दोस्तों, ये जो मस्से होते हैं ये पिगमेंट कोशिकाओं का समूह होता है जो काले और भूरे रंग का होता है। वैसे तो ये नुकसानदेह नहीं होते हैं, लेकिन इनका समय से इलाज ना किया जाए तो ये कैंसर का रूप ले सकते हैं। मस्से अनुवांशिक होते हैं और कुछ धूप के कारण भी होते हैं। कुछ मस्से ऐसे होते हैं जो खुद ही उत्पन्न होते हैं और खुद ही ख़त्म हो जाते हैं। मस्से के काटने या फोड़ने से शरीर के अन्य हिस्सों में फैलने का भी खतरा होता है, इसलिए कभी भी उसे ज़बरदस्ती काटे या फोड़े नहीं। कभी-कभी मस्से के जो वायरस होते हैं वह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति की त्वचा में भी फैल सकते हैं, इसलिए जिन जिन भी व्यक्तियों का मस्सा है उसे भी कोई भी दूसरा व्यक्ति टच ना करे और टच करने के बाद अपने बॉडी के किसी भी पार्ट में हाथ ना लगाए, हैंड वॉश करने के बाद ही हाथ लगाए। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कि ऐसा कौन सा घरेलू उपाय है जो बिना दर्द, बिना कोई दवा आपके मस्से को अलग कर देगा, आपके शरीर से उसे सुखाकर झाड़ देगा। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको चाहिए घोड़े की पूंछ का बाल। जी हाँ दोस्तों, आप ध्यान से सुनिए, घोड़े की पूंछ का बाल सुनने में अटपटा लग रहा है, लेकिन ये जो उपाय है हंड्रेड परसेंट यूजफुल है। ये उपाय मैंने खुद अपने घर में देखा है। अगर मस्सा होता था तो मेरी दादी घोड़े के पूंछ का बाल मंगाती थी, जो बड़ी आसानी से हमें मिल जाता था, तो उसे बांध लेते हैं। उससे क्या होता है, जो बाल होता है बहुत ही महीन होता है, कस के मस्से पे बांधा जाता है, जिससे मस्सा कुछ ही दिन में सूख कर अलग हो जाता है। यानी आपको जहाँ पे भी आपका मस्सा होगा वहाँ पे आपको घोड़े के बाल कि सिर्फ एक घोड़े का बाल लेना है, उसे कस के बांध देना है, मस्सा सूख कर दो से तीन दिन में झड़ जाएगा। आप भूल भी जाओगे कि आपको वहाँ मस्सा भी मस्सा भी था, ना ही कोई जलन होने वाली है, ना ही कोई दर्द होने वाला है और ना ही कोई मस्सा का दाग रह जाएगा। दोस्तों, इस उपाय को ज़रूर करिएगा, थोड़ा अटपटा है लेकिन बहुत ज़्यादा यूजफुल है। अगर आप में से कोई ये उपाय पहले भी कर चुके हैं और या फिर आप इस उपाय के बारे में सुन चुके हैं तो कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। दोस्तों, इस उपाय को करने के बाद आपका क्या रिजल्ट रहा मेरे साथ, मेरे व्यूवर्स के साथ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करना। और दोस्तों, वीडियो अगर आपको यूजफुल लगे तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। दोस्तों, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिलहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत।